मेडिसिन यानि की दवाईयों का हमारी जीवन और हमारी हैल से बहुत गहरा कनेक्शन होता है यह बात सही है कि अगर हम फिट और हैल्दी होते हैं तो दवाईयों की हमें कम जरूरत पड़ती है लेकिन फिर भी कभी नगभी हम सभी को दवा तो लेनी ही पड़ती है और जब हम दवाई लेने के लिए medical shop पर जाते हैं तो कई बार pharmacist हमें branded medicine का generic वर्जन्दी देता है जो branded medicine से price में भी कम होते हैं तो ऐसे में आपके मन में सवाल आते होंगे कि ये कौन सी दवाई है जिसका price कम है और pharmacist हमें ये medicine लेने के लिए suggest क्यों कर रहा है क्या ये दवाई low quality तो नहीं ऐसे ही सवालों के जवाब के लिए आज हम लेके आए हैं आपके लिए ये video so hello guys हमारी चैनल को इस टॉप में आपका स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं जब कभी भी medicine और drugs की बात आए तो confused ना हो इसे ऐसे समझें कि सभी medicine drugs होती है लेकिन सभी drugs medicine नहीं होती क्योंकि medicine हमेशा non addiction होती है जबकि drugs addiction पैदा गरती है इसका हमारी health पर बहुत गहरा प्रभाव होता है वैसे generic medicine के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें comment में जरूर बताए कई लोगों का ऐसा सोचना है कि generic medicine duplicate होती होगी और कम effective होती होगी अगर आपके जानकारी के लिए बता दें कि generic दवाएं उतनी है effective होती है जतनी की branded दवाई होती है तो सवाल ये है कि generic medicine आखिर है क्या क्योंकि generic का मतलब होता है सामान है तो ये दवाएं सामान ने दवाएं होई लेकिन सामान ने का मतलब इसकी quality का कम होना नहीं है बलकि generic medicine एक medicine है जो branded medicine की तरह doses, safety, strength, uses, quality में same होती है जो market में अपनी एहचान रिखती है यानि generic medicine branded medicine की तरह ही same benefit provide करती है तो सवाल ये है कि generic medicine branded branded medicine की तरह काम कैसे करती है तो जवाब ये है कि generic medicine में भी branded medicine की तरह ही same salt or same composition यूज की जाती है इसलिए इसका body पर benefit same होता है और इन सब के बाद आप सोच रहे होगे कि generic दवाएं branded दवाओं से अलग क्यों दिखाई देती है तो इसका सीधा जवाब ये है कि generic medicine trademark law के मताबिक बिल्कुल वैसी नहीं दिख सकती जैसे branded medicine already market में होती है इसलिए medicine में shape, size, packaging, color, flavor अलग हो सकते हैं जो इसकी quality और performance को affect नहीं करते हैं और आप बताते हैं कि generic दवाओं market में का बाती है मगर इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हर एक दवा के दो नाम होते हैं एक जो उसे pharmaceutical company द्वारा दिया जाता है और एक जो generic name होता है जो उस दवा की composition होती है जिस दवा से वो बनाई जाती है तो जब भी कोई फार्मा कंपनी एक नई composition वाली दवा market में लेकर आती है तो उस दवा पर वो patent ले लेती है जिससे उस company कोई अधिकार मिल जाता है कि कोई और दूसरी company उस similar composition वाली दवा को market में नहीं ला सकती और ये patent उस company को इसलिए मिलता है जिससे उस दवा को बनाने के लिए clinical trial और research पर उस company का जितना time और पैसा लगा है जब तक वो निकल नहीं जाता और जब उस company का patent expired हो जाता है तब बाकी सभी फार्मा कंपनी को permission मिल जाती है कि वो उस उसी composition पर बेस दूसरी दवा दूसरे नाम से market में निकाल देती हैं जिने हम generic medicine कहते हैं तो अभी तो आप समझी गए होगे कि generic medicine क्या होती है इसी के साथ एक common सवाल आता है कि generic दवाएं branded दवाओं से इतनी सच्टिक होती हैं तो इसके लिए आपको बता दे जब एक बार branded दवाओं को launch किया जाता है उससे पहले उन branded दवाओं का clinical research advantage, disadvantage, doses और उसके effectiveness को trail के रूप में major कर लिया जाता है जिसके बाद generic दवाओं को ये सारा process करने की जरूरत नहीं पड़ती तो आशा करता हूँ अब तो आप समझ गए होगे कि generic दवाओं इतनी सच्टिकियों होती हैं इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है मिलते हैं आपसे next वीडियो में और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को like और share और subscribe करना ना भूलिए धन्यवाद